Hello welcome to my YouTube channel. तो आज की इस वीडियो में हम ऐसे टॉप फाइव Protocols और सॉफ्टवेयर्स के बारे में जानने वाले हैं जिनका यूज करके आप किसी भी अदर सिस्टम पे रिमोटली एक्सेस ले सकते हो। क्योंकि जब आप सीटीएफ कर रहे होंगे, जब कभी भी आप हैकिंग कर रहे होंगे, तो वहाँ पे आपको नीड होगी कि किसी भी एक अदर सिस्टम पे आपको रिमोटली एक्सेस लेना है, तो वहाँ पे आपको प्रोटोकॉल या फिर किसी भी सॉफ्टवेयर की आपको जरूरत पड़ेगी। तो ये वीडियो आपको एंड तक देखना है, तभी आपको अच्छे से क्लियर हो पाएगा कि कैसे किसी भी प्रोटोकॉल को यूज करके किसी भी अदर सिस्टम पे एक्सेस लेना होता है एक रिमोटली। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो हमारे फर्स्ट प्रोटोकॉल होने वाली है RDP। RDP का फुल नेम होता है रिमोट डेस्कटॉप प्रोटोकॉल, जिसके अंदर आपको बहुत सारे ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं जिससे कि आप किसी भी विंडोज को इजीली रिमोटली एक्सेस कर पाते हो। जिसके अंदर सबसे मुझे अच्छा लगा है वो है एक्स फ्री RDP. एक कमांड और एक टूल होता है जिसका यूज करके आप इजीली किसी भी विंडोज को जो है रिमोटली एक्सेस कर पाते हो। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप एक विंडोज के अंदर सर्च करते हो रिमोट डेस्कटॉप कनेक्शंस, तो आपको यहाँ पे मिल जाएगा सॉफ्टवेयर जो कि एक RDP बेस्ड इसको बनाया गया है। ठीक है, तो जो माइक्रोसॉफ्ट है उसने सिर्फ नेम इसका चेंज कर दिया, रिमोट डेस्कटॉप कनेक्शंस इसका कर दिया, जिसके अंदर आप एक आईपी या फिर यूजर नेम और पासवर्ड डाल के इजीली आप किसी भी विंडोज को जो है रिमोटली एक्सेस कर पाते हो। तो बहुत अच्छा है रिमोट डेस्कटॉप कनेक्शंस, जिसका आप यूज कर सकते हो और करते भी हैं सभी लोग, तो आप भी कर सकते हो इसका किसी भी अदर एक विंडोज पे एक्सेस लेने के लिए। ओके, तो जो हमारा RDP प्रोटोकॉल है वो टीसीपी पोर्ट 3389 पे जो है वर्क करता है। तो ये याद रखना हमेशा कि जो टीसीपी पोर्ट 3389 है उस पे जो RDP प्रोटोकॉल ओपन रहती है उसी पे जो है वर्क करता है वो RDP प्रोटोकॉल जो है वो। ओके, और इसके अंदर जो मैंने आपको सॉफ्टवेयर बताया था रिमोट डेस्कटॉप कनेक्शंस, और भी बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स हैं जो कि मैं आपको बता देता हूँ। एक और है जिसका नेम है एम रिमोट एन जी, तो इसको भी आप डाउनलोड कर सकते हो। और सेकंड एक और है एरो एडमिन करके आपको मिल जाएगा, उसको भी आप डाउनलोड कर सकते हो और RDP को जो है यूज कर सकते हो, ताकि आप किसी भी अदर एक विंडोज पे जो है एक्सेस ले सको। किसी भी एक लिनक्स में या फिर मैक या फिर एंड्रॉइड कहीं भी जो है आप एक्सेस ले सकते हो RDP के थ्रू। ओके, तो अब है हमारी सेकंड प्रोटोकॉल जिसका नेम है FTP। तो FTP को आप ऑलरेडी जानते होंगे कि FTP क्या होती है। तो FTP के जो फुल नेम है वो होता है फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल, जिसका यूज करते हैं हम किसी भी अदर एक सिस्टम पे रिमोटली एक्सेस लेने के लिए। कि आपके पास कोई लिनक्स है और आपको उस लिनक्स को एक्सेस करना है वो भी रिमोटली, तो आप यूज कर सकते हो FTP का। FTP में क्या होता है कि आप किसी भी फाइल को अपलोड कर सकते हो सिस्टम पे, या फिर उस सिस्टम से किसी भी फाइल को डाउनलोड भी कर सकते हो या फिर डिलीट भी कर सकते हो FTP प्रोटोकॉल को यूज करके। तो बहुत अच्छी जो है ये प्रोटोकॉल है जिसका यूज हम कर सकते हैं फाइल ट्रांसफर करने के लिए, और करते भी हैं किसी भी जब हम सीटीएफ कंप्लीट करेंगे या फिर किसी भी हैकिंग के अंदर कोई भी एक पैरामीटर कंप्लीट करेंगे तो वहां पे हमको किसी भी फाइल को किसी भी एक आईपी पे किसी भी सिस्टम पे डालने की हमको बहुत ज्यादा जरूरत पड़ सकती है वहां पे। तो वहां पे हम FTP को यूज करेंगे ताकि हम उस सिस्टम के अंदर किसी भी फाइल को अपलोड कर सकें। ओके, और इस FTP प्रोटोकॉल को यूज करना बहुत ज्यादा ईजी है। आपको सिंपल सा कमांड देना है FTP, फिर आपको स्पेस देके उस टारगेट का आईपी जिस पे आप रिमोटली एक्सेस करना चाहते हो। तो FTP को यूज करने से पहले आपको उस टारगेट के सिस्टम पे आपको FTP को ओपन करना होगा, तभी आपकी जो FTP है कनेक्ट हो पाएगी एक दूसरे अदर सिस्टम से। ओके, तो आपको सिंपल सा FTP टाइप करके स्पेस देके उस टारगेट का आईपी मींस जिस पे आप रिमोटली एक्सेस करना चाहते हो और आपको एंटर करना है। एंटर करते ही फिर आपसे पासवर्ड मांगेगा, जो आपका पासवर्ड है जो अदर सिस्टम पे जो आपका सेट है एक FTP पे, वो पासवर्ड आपको वहाँ पे फिल करना होगा। जब आप एक अदर सिस्टम पे FTP ओपन करोगे तो वहाँ पे आप अपना पासवर्ड भी सेट कर सकते हो इजिली। ओके, तो आपको सिंपल सा अपना पासवर्ड जो है सेट कर लेना है, और या फिर आपको ऑलरेडी पता है तो आपको सिंपल सा टाइप करके एंटर कर देना है। जैसे आप एंटर करोगे तो आपका जो FTP protocol है वो आपका कनेक्ट हो जाएगा और आपको रिमोटली एक्सेस मिल जाएगा किसी अदर सिस्टम पे। और जो एक्सेस आपको मिलेगा रिमोटली वो आपको CLI बेस्ड आपको मिलेगा, मीन्स आप कमांड्स देके जो है एक्सेस कर पाओगे किसी भी फाइल को, या फिर अपलोड करना है, डिलीट करना है या डाउनलोड करना, जो भी आपको CLI की हेल्प से आपको करना पड़ेगा। आपको GUI नहीं मिलने वाला है यहाँ पे कि आप GUI से क्लिक क्लिक करके आप सारा कुछ डाउनलोड कर सकते हो, ऐसा नहीं है। आपको CLI आपको आना ही चाहिए, क्योंकि आपको हमेशा डिपेंड नहीं रहना है GUI पे, क्योंकि cybersecurity के अंदर सब कुछ जितना भी है वो CLI बेस्ड है। आपको GUI बहुत कम मिलने वाला है, आपको CLI सबसे ज़्यादा मिलेगा। जब कभी भी आप अपना प्रैक्टिकल करोगे, जब कभी कोई अटैक करोगे, कुछ भी करोगे, तो वहाँ पे CLI जो है मेन पार्ट होती है। कमांड के बिना आप कुछ नहीं कर सकते हो cybersecurity के अंदर। GUI है बट इतना नहीं है कि हर टाइम आप सिर्फ GUI पे ही वर्क कर पाओगे, आपको CLI आना ही चाहिए। तो सारी कमांड्स आपको अच्छे से क्लियर होनी चाहिए, उनका यूज करना आना चाहिए, कौन कौन से ऑप्शंस को यूज करके किस किस टाइप की इन्फॉर्मेशन को आप निकाल सकते हो। और अगर आपको अभी अच्छे से बेसिक कमांड्स नहीं आते हैं तो मेरी वीडियोस आप देख सकते हो और उनको प्रैक्टिस कर सकते हो। अच्छे से प्रैक्टिस करोगे तभी आपको अच्छे से डेली आप यूज करोगे ना सारी कमांड्स को, तो अपने आप ही आपको याद हो जाएंगी सारी कमांड्स। आपको उनको रटने की आपको जरूरत नहीं है कि आप एक एक कमांड को रटने बैठ जाओ कि ये कमांड ये है, ये कमांड ये है। नहीं, आपको प्रैक्टिस करनी है कि वो वर्क कैसे कर रही है और कैसे उसके ऑप्शंस को यूज करना है। अपने अकॉर्डिंग यूज करो, ऐसा नहीं है जो मैं आपको बता रहा हूँ आप ऐसे ही ऑप्शंस को यूज करोगे। अपने अकॉर्डिंग आप लगा के देखो कौन कौन सा ऑप्शंस क्या वर्क कर रहा है, तो तभी आपको CLI जो है अच्छे से क्लियर हो पाएगा। तो जो हमारी FTP protocol है इसके अंदर क्या होता है, जब हम टू कंप्यूटर्स का जो कनेक्शन क्रिएट करते हैं तो वहां पे पोर्ट नंबर 21 यूज होता है। कौन सा port number? 21 port number use करते हैं जब दो कंप्यूटर्स का कनेक्शन क्रिएट करते हैं। ओके, और सेकंड जो हमारा पोर्ट नंबर 20 है उसको तब यूज करते हैं जब हम एक ट्रांसफर करते हैं डेटा को क्लाइंट और एक सर्वर के बीच। ठीक है, तो वहां पे पोर्ट नंबर 20 होता है। तो अब है हमारा VPN। तो VPN का फुल नेम होता है वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क। आप जानते होंगे कि VPN क्या होता है। तो इसमें आपको different different options, different different parameters आपको मिल जाते हैं, जिसकी हेल्प से आप अपना GUI और एक CLI दोनों आप अपने ऑप्शंस को सिलेक्ट करके आप अपना रिमोटली एक्सेस ले सकते हो। अगर आपको GUI लेना है तो GUI भी ले सकते हो, अगर आपको CLI लेना है तो CLI भी ले सकते हो। अगर आपने ट्राई हैक में यूज किया होगा तो उस पर आप रूम कंप्लीट कर रहे होंगे या फिर आपने कोई सीटीएफ किया होगा तो वहाँ पे एक ओपन VPN करके आपको VPN मिल जाता है, तो उसको आप कनेक्ट कर सकते हो किसी भी अदर एक सिस्टम पे एक्सेस लेने के लिए। तो वहाँ पे भी ट्राई हैक मी पे क्या होता है कि ओपन VPN आपको मिलेगा, वहाँ पे आपको आईपी दे दिया जाएगा और आपको पासवर्ड और उसका यूजर नेम भी मिल जाएगा। तो सिंपल से आपको ओपन VPN पे जाके वहाँ पे अपना जो है कनेक्ट आपको कर लेना है। तो ओपन VPN एक फाइल भी मिलेगी वहाँ पे और एक ओपन VPN करके आपको एक सॉफ्टवेयर भी मिल जाएगा, जिसको आप अपने मोबाइल के अंदर भी डाउनलोड कर सकते हो या फिर अपने पीसी के अंदर भी डाउनलोड कर सकते हो। तो आप जैसा चाहो वैसा आप कर सकते हो वहाँ पे VPN को यूज करके। तो VPN एक वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क होता है जिसका यूज कर सकते हैं किसी भी अदर सिस्टम पे रिमोटली एक्सेस लेने के लिए। और इस VPN के डिफरेंट डिफरेंट और भी वर्क होते हैं, वो हम किसी अदर वीडियो में जानेंगे। अभी के लिए बस इतना जानो, एक रिमोटली एक्सेस लेने के लिए भी हम VPN का यूज कर सकते हैं। ओके, तो अब हमारी फोर्थ प्रोटोकॉल जिसका नेम है SSH। तो SSH का फुल नेम होता है सिक्योर सेल, जो कि आप ऑलरेडी जानते होंगे थोड़ा सा इसके बारे में, अगर नहीं जानते हो तो अच्छे से समझ लेना। तो SSH भी जो है प्रोटोकॉल यूज करते हैं हम किसी भी एक अदर सिस्टम पे रिमोटली एक्सेस लेने के लिए, और इसे आप विंडोज में भी यूज कर सकते हो या फिर किसी अदर ऑपरेटिंग सिस्टम में भी यूज कर सकते हो, लाइक आपका मैक हो गया, आपका लिनक्स हो गया, तो आप यूज कर सकते हो इजीली इस SSH protocol को। इसको सिंपल सा यूज करने के लिए आपको थ्री टाइप की इन्फॉर्मेशन आपके पास होनी चाहिए। सबसे पहले आपको उसका आईपी पता होना चाहिए, उसका यूजर नेम पता होना चाहिए और साथ में उसका पासवर्ड पता होना चाहिए जो आपका टारगेट है जिस पर आप रिमोटली एक्सेस लेना चाहते हो। ओके, तो आपको सिंपल सा कमांड देना होता है SSH, फिर आपको स्पेस देना है, स्पेस देने के बाद आपको यूजर नेम जो आपका टारगेट है उसका यूजर नेम, फिर आपको एट द रेट लगा के फिर आपको आईपी जो आपका उसका आईपी है वो वाला आईपी, ठीक है, और आईपी टाइप करके एंटर करोगे तो आप जैसे एंटर करोगे वैसे आपसे पासवर्ड मांगेगा, ठीक है। जैसे पासवर्ड डालोगे और एंटर करोगे आपका SSH जो प्रोटोकॉल है वो आपके दो कंप्यूटर्स के बीच आपका कनेक्शन क्रिएट कर देगा, मीन्स आपको रिमोटली एक्सेस दे देगा। साथ में जो आईपी हमने डाला उसको स्पेस देके वहाँ पे हम पासवर्ड भी साथ में डाल सकते हैं, हमको दोबारा से वहाँ पे एंटर करने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपको सिंपल सा जहाँ पे आपने आईपी डाला वहीं पे आपको स्पेस देके आपको पासवर्ड भी डाल देना है। तो ऐसे आप अपना SSH जो प्रोटोकॉल है यूज कर सकते हो। इसका हम ट्राई हैक मी और हैक द बॉक्स के अंदर यूज करेंगे जब हम सीटीएफ या रूम कंप्लीट कर रहे होंगे तब। तो आपको आना चाहिए अभी से ताकि मुझे तब समझाना ना पड़े। और इस SSH protocol के अंदर आपको डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शंस आपको मिल जाएंगे जिनकी आप हेल्प ले सकते हो। आपको पी मिलेगा, एल मिलेगा और I F भी आपको मिल जाएंगे। जो पी और एल है बहुत ज़्यादा आपके लिए काम आने वाले हैं। एल जो होता है आपका यूजर अकाउंट का जो होता है उसके स्पेसिफाई करने के लिए काम आता है, साथ में जो पी है वो पोर्ट नंबर्स के लिए काम आता है आपके लिए। तो वो सभी आप हेल्प ले लेना उन सबकी। और जो हमारा SSH protocol है वो 22 पोर्ट नंबर यूज करता है। तो अब है हमारा फिफ्थ जो कि है VNC। तो VNC का फुल नेम होता है वर्चुअल नेटवर्क कंप्यूटिंग। इनका एक सॉफ्टवेयर भी है, आप उसको डाउनलोड कर सकते हो इनकी ऑफिशियल वेबसाइट से और उसको यूज कर सकते हो, जो कि आप किसी भी ऑपरेटिंग सिस्टम में मैक है या फिर आपका लिनक्स है या फिर आपका विंडोज है, आप वहां पे भी यूज कर सकते हो। अगर आप एक GUI से नहीं करना चाहते हो तो आप एक कमांड से भी कर सकते हो। आपको सिंपल से कमांड देना होता है VNC सर्वर, फिर आपको जो ऑप्शंस दिए होते हैं वो यूज करके आप सिंपल से आपको रिमोटली एक्सेस ले लेना होता है। ओके, तो VNC सर्वर डालोगे आपको ऑप्शंस बहुत सारे मिलेंगे, लाइक आपको लिस्ट मिल जाएगा, आपको किल मिल जाएगा, आपको जियोमेट्री मिल जाएगी, साथ में आपको डेप्थ भी मिल जाएगा और भी डिफरेंट डिफरेंट पैरामीटर्स आपको मिलेंगे जिनका यूज करके आप इजीली सिस्टम पे अपना कंट्रोल कर सकते हो, वो भी रिमोटली। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना अपने फ्रेंड्स के पास। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।